दोस्तो भारत देश के जिस ने संसद भवन की चर्चा फिछले कुछ सालों से हो रही थी वो संसद भवन बन कर तयार हो गया है इसके बनने में लगबग 28 महीने खर्चुए है 862 रुपए के लगबग लागत आई है सेटिंग कैपेश्टी की बात की जाए तो 1272 चेंबर बने हुए है तोक सभा के चेंबर 88 है तो राज्य सभा के चेंबर 384 है दुनिया के बेहत खुफसूर्थ संसद भवनों में से ये भारत का भवन अपने आप में एक अनुठा अजूबा और अनुपम है ये बहुत विशाल है इसकी कैपेश्टी पुराने संसद भवन के अपेक्षा कई गुना आधिक है इस ने संसद भवन के आर्केटेक्ट के रूप में बिमल पटेल को चुना गया जीनों ने अपनी प्रिती भागा बखुबी प्रीच दिया और इसे भवुती शांदार रूप से बनाया इस ने संसद भवन के अंदर पुजा पाठ अवन आधी के लिए भी स्थान सूनिशित किया गया है अन्य धर्मों के प्रेर स्थान भी सूनिशित किये गये हैं ताकि भारत की धरम निर्पेक्षता की विशेषता जीवित रहे दोस्तों सुनने में एक बात और आ रही है कि भारत ये दंडचिन के रूप में सेंगोल को स्थापित किया जाएगा और 28 मई को भारत के मानने परधान मंत्री स्री नरेंदर मोदी जी इस नए संसद भवन का उदगाटन करेंगे परधान मंत्री जी ने आज ये ट्विटर पर ट्विट किया है और ये वीडियो अपलोड किया है और उन्होंने हर भारती से इसे सेर करने को भी कहा है दोस्तो वीडियो को लाइक सेर करकर चैनल सबस्ट्राइब कर देना नमस्कार